हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टो हैकरोम आज तीन तरीके से माचीश से रॉकेट बनाएंगे किरपया इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं कि सबसे पहले एक छोटा सा मैचस्टिक रॉकेट बनाएंगे इसे बनाने के लिए सिंप्ली एक मैचस्टिक लेंगे और एल्मिनियूम फोयल का छोटा सा पीस अब इसको इस तरह से मोड़ देंगे अब यहां त्यार हो गया है चलिए अब इसे लांच करके देखते हैं अब इसे जादा दूर तक जाने वाला बनाएंगे मैचस्टिक रॉकेट इसे बनाने के लिए सिंप्ली इस साइज का एल्मुनियूम पोयल काट लेंगे इसको काट के रखा हुगा आया उसके बाद एक बैम्बू तुथ पीक्स लगवग इतने साइज का काट लेंगे और एक मैचस्टिक लेंगे इसको यहां से तोड़ देंगे इसके बाद एल्मुनियम फैल को इस तरह से मोड़ देंगे टाइटली इसके उपर वाले हिस्से को इस तरह से बंद कर देंगे उसके बाद एक मैच बॉक्स में इस तरह से बोल कर देंगे और इसके आगे वाले हिस्से को काट देंगे प्लायर के मदद से अब यह रॉकेट लॉंचर त्यार हो गया है कि चलिए विसको लॉंच करके देखते हैं अब यह ज्यादा दूर तक नहीं गया यह लगबग 5-10 दूरी तक चला जाता है लेकिन इसके बाद जो बनाने वाले हैं वह लगबग 50 फीट से भी ज्यादा दूर तक जाता है तो चलिए पार्फुल मैचेस्टिक रोकेट बनाते हैं लेकिन उससे पहले यूडिशनरी एप के बारे में जान लेते हैं यूडिशनर एक टासलेट आप है जिसमें बहुत सारे लाइंग्वेज को हम ट्रासलेट कर सकते हैं और इसमें एक नया फीचर आ गया है कनवर्सेशन, कनवर्सेशन फीचर की मदल से हम बहुत सारे लाइंग्वेज को वाइस ट्रासलेट कर सकते हैं जैसे कि मैं यहाँ पर हिंदी बोल रहा हूं और यह इंग्लिश में ट्रासलेट कर देगा आप इतनी देर से क्यों आ रहे हैं इस एप का लिंक मने निचे दिस्कुशन में देती है वहां से आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं पाउरफुल मैचस्टिक रॉकेट बनाने के लिए इस एरियल का यूज करेंगे जो रेडियो में यूज होता है इसमें से किसी भी सिलिंदर का यूज किया जा सकता है लेकिन मैं यहाँ पर सबसे पतले वाले सिलिंदर का यूज कर रहा हूँ इसको यहाँ से तोड़ देंगे इसके बाद इसको यहाँ से तोड़ दे रहा है इस पूरे सिलिंदर का भी यूज कर सकते हैं लेकिन मैं यहाँ पर आदा ही यूज कर रहा हूँ इसके बाद इसके एक भाग को फलायर की मदद से चाप देंगे इस छोटे वाले सिलिंडर में दो से तीन मैचस्टिक का यूज कर सकते हैं और उससे जो बड़ा है इसमें तीन से पांच मैचस्टिक का यूज कर सकते हैं अगर हम उससे ज्यादा यूज कर रहे हैं तो बलास्ट हो जाता है इसलिए इस छोटे सिलिंडर में तीन मैचस्टिक से ज्यादा यूज नहीं करेंगे अब मैं इसका बिंग्स बना ले रहा हूं तीन सेंटिमीटर वाई तीन सेंटिमीटर एस्क्वाइर सिप का अलमुनियूम फोईल कर लेंगे और इससे विंग्स बना ले रहा हैं अब मैं इसमें मैचस्टिक का बारूत भर दे रहा हूं इसमें मैं दो मैचस्टिक का यूज करूंगा अब यह तैयार हो चुका है चलिए अब इसे लॉंच करते हैं रॉकेट लॉंचर मैंने पहले से ही बना के रखा हुआ है रॉकेट को लॉंच कराने के लिए बड़े से लाइटर या केंडील का यूज करना है नहीं तो हाथ जला देगा आइए जाकर के गी रहे है चलिए देखते हैं कि यहां पर गिरा है यह लगवग पच्चास फिट दूर आ चुका है अब इससे बड़ा वाला सिलिंडर को लांच करके देखते हैं बड़ा वाला सिलिंडर तीस फिट ही आया